समाधान से समीकरण तक। अब तक हमने अध्ययन किया कि समाधान ज्ञात करने के लिए एक समीकरण को कैसे हल करते हैं। आइए हम दूसरे तरीके से चलते हैं, अर्थात यदि हमें एक समाधान दिया हुआ है, हम इसका समीकरण बनाने की कोशिश करते हैं। आइए हम x बराबर तीन लेते हैं। अब समीकरण के दोनों ओर सात से गुणा कीजिए। हमें सात गुणा इक्कीस के बराबर मिलता है। अब दोनों पक्षों में चार जोड़ते हैं। यहाँ हमें समीकरण मिलता है सात एक्स जोड़ चार बराबर पच्चीस। इसके अलावा हम देख सकते हैं कि यदि हम हर चरण के साथ विपरीत मार्ग का अनुसरण करते हैं, जैसा दाहिनी तरफ दिखाया गया है, हम समीकरण का समाधान प्राप्त करते हैं। अब एक बार फिर x बराबर तीन पर विचार कीजिए। बाएं पक्ष में x ऋण एक और दाहिने पक्ष में दो पाने के लिए दोनों पक्षों से एक घटाएं। अब समीकरण के दोनों ओर पांच से गुणा कीजिए। हमें पांच गुणा x ऋण एक दस के बराबर है के रूप में समीकरण मिलता है। यह एक और समीकरण है जिसका समाधान x तीन के बराबर है। अतः हम पाते हैं कि एक समीकरण दिया होने पर हमें एक समाधान मिलता है, लेकिन एक समाधान दिया होने पर हम कई समीकरण बना सकते हैं।